ये जो अमेठी क्षेत्र है, यहाँ के राजा लाल माधव सिंह, राजा गुरदत्त सिंह के पुत्र थे, जिन्होंने राम जन्मभूमि आंदोलन में लड़ाई लड़कर युद्ध करके अपना, अपने प्राणों को न्यौछावर किया था। दसवीं शताब्दी में यहाँ राजघरानों की परंपरा शुरू हुई और आज तक कई राजघराने अपनी विरासत को संजोए हुए हैं। बात अगर उद्योग धंधों की करें तो रेत और सीमेंट का प्रमुख उत्पादक एसीसी लिमिटेड और अनाज मिल उत्पादों, स्टार्च और इस, इनसे संबंधित जो निर्माता हैं शालीमार पैलेट फीड्स, यहाँ पर बड़ी तादाद में लोगों को रोजगार मुहैया कराते हैं। यहाँ पर प्राकृतिक रूप से उगने वाली मूंज घास से हस्त निर्मित विभिन्न उत्पाद तैयार किए जाते हैं। ओडीओपी में भी शामिल है, जिनमें पायदान, थैले, स्टूल, रस्सी, पेन स्टैंड, कुर्सियां, मेज सरीखी वस्तुएं बनाई जाती हैं, इनका निर्यात किया जाता है। इस सीट को नेहरू गांधी परिवार की पॉलिटिकल डेब्यू सीट भी कहा जाता है, यानी जहां से सियासी पारी का आगाज करते हैं। संजय गांधी, राजीव गांधी, सोनिया गांधी की तर्ज पर राहुल गांधी ने भी अपना पॉलिटिकल डेब्यू यहीं से किया। हालांकि इस सीट पर संजय गांधी, मेनका गांधी और खुद राहुल गांधी भी चुनाव हार चुके हैं। सूबे की सर्वाधिक बहुचर्चित सीटों में यह शुमार है। नमस्कार, मैं हूं ज्ञानंद शुक्ला। यूपी के ज्ञान में आज हम चर्चा करेंगे अमेठी संसदीय सीट की। फैजाबाद मंडल में पड़ने वाला अमेठी देश की राजनीति में खासा अहम मुकाम रखता है। अमेठी जिले का गठन 1 जुलाई 2010 को हुआ था। यूपी के इस बहत्तरवें जिले का मुख्यालय गौरीगंज में स्थित है। यह जिला उत्तर में बाराबंकी और फैजाबाद, पश्चिम में रायबरेली, पूर्व में सुल्तानपुर और दक्षिण में प्रतापगढ़ जिले से घिरा हुआ है। कभी इसका नाम छत्रपति शाहू जी महाराज नगर हुआ करता था, लेकिन बाद में बदलकर अमेठी कर दिया गया। इस क्षेत्र की पौराणिक काल से ही महत्ता रही है। यहाँ के पीपुरपुर गांव में, इस गांव में मनोरमा नदी के पूर्वी तट पर महर्षि पिप्पलाद का आश्रम हुआ करता था। च्यवन ऋषि की तपोस्थली भी यहीं पर थी। आज भी उस जगह पर मां कालिकन देवी धाम मौजूद है। श्रद्धालुओं में आस्था का बड़ा केंद्र है। राजा सोहदेव ने नौ सौ छाछठ से एक हज़ार सात ईसा ईस्वी तक यहाँ पर शासन किया था। तुर्कों के बाद मुगलों ने भी यहाँ पर आक्रमण किया था इस रियासत पर। पाँच सौ वर्ष पूर्व यहाँ के जायस में जन्मे हिंदी कवि और सूफी संत मलिक मोहम्मद जायसी की हत्या भूपति भवन के प्रांगण में एक सिपाही की गोली लगने से हुई थी। इस घटना का जिक्र प्रख्यात हिंदी लेखक और आलोचक आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जायसी की ग्रंथावली में भी किया था। ये जो अमेठी क्षेत्र है, यहाँ के राजा लाल माधव सिंह, राजा गुरदत्त सिंह के पुत्र थे, जिन्होंने राम जन्मभूमि आंदोलन में लड़ाई लड़कर युद्ध करके अपना, अपने प्राणों को न्यौछावर किया था। दसवीं शताब्दी में यहाँ राजघरानों की परंपरा शुरू हुई और आज तक कई राजघराने अपनी विरासत को संजोए हुए हैं। अठारह सौ इक्यानवे में यहाँ पर राजगद्दी संभालने वाले राजा लाल माधव सिंह के वंशज संजय सिंह हैं, वो भी राजनीति में सक्रिय रहे थे।
यहाँ के मुसाफिर खाना तहसील में भाले सुल्तान क्षत्रियों ने अठारह सौ सत्तावन की जंग आज़ादी में अंग्रेजों से डटकर मुकाबला किया था। सैकड़ों वीरों ने अपने प्राणों की आहुति दे दी थी, बलिदान हो गए थे। यहाँ के कादू नाला पुल के आगे धारी मार्ग पर यहाँ पर बने शहीद स्मारक पर हर साल कार्तिक एकादशी के दिन बड़े मेले का आयोजन होता है। इस क्षेत्र के प्रमुख धार्मिक स्थलों में शामिल है देवी पाटन धाम, उल्टा गढ़ा हनुमान मंदिर, हनुमान गढ़ी मंदिर, सती महारानी मंदिर, अहोरवा भवानी देवी धाम, हिंगलाज देवी धाम और इसके अलावा दुर्गा भवानी देवी धाम और मलिक मोहम्मद जायसी की मस्जिद, ये यहाँ के प्रमुख स्थल हैं। बात अगर उद्योग धंधों की करें तो रेत और सीमेंट का प्रमुख उत्पादक एसीसी लिमिटेड और अनाज मिल उत्पादों, स्टार्च और इस इनसे संबंधित जो निर्माता हैं शालीमार पैलेट फीड्स, यहाँ पर बड़ी तादाद में लोगों को रोजगार मुहैया कराते हैं। यहाँ पर प्राकृतिक रूप से उगने वाली मूंज घास से हस्त निर्मित विभिन्न उत्पाद तैयार किए जाते हैं। ओडीओपी में भी शामिल है, जिनमें पायदान, थैले, स्टूल, रस्सी, पेन स्टैंड, कुर्सियां, मेज सरीखी वस्तुएं बनाई जाती हैं, इनका निर्यात किया जाता है। अब बात करते हैं यहाँ के चुनावी इतिहास की। तो अमेठी लोकसभा सीट उन्नीस सौ सड़सठ में अस्तित्व में आई थी। साल उन्नीस सौ सड़सठ और उन्नीस सौ इकहत्तर में कांग्रेस के विद्याधर वाजपेयी यहां से सांसद चुने गए थे। इमरजेंसी के बाद उन्नीस सौ सतहत्तर में चुनाव जब हुआ तो इस सीट से गांधी नेहरू परिवार के पहले सदस्य के तौर पर संजय गांधी चुनावी मैदान में उतरे। उन्हें विपक्ष के संयुक्त उम्मीदवार जनता पार्टी के रविंद्र प्रताप सिंह ने पचहत्तर हजार आठ सौ चौवालीस वोटों से मात दे दी। हालांकि उन्नीस सौ अस्सी में संजय गांधी ने अपनी हार का बदला लिया और रविंद्र सिंह को सवा लाख से उससे ज्यादा वोटों से पराजित कर दिया, परास्त कर दिया। लेकिन एक विमान दुर्घटना में संजय गांधी की असमय मृत्यु होने की वजह से रिक्त हुई अमेठी सीट पर साल उन्नीस सौ इक्यासी में जब उपचुनाव हुए तो इसमें कांग्रेस की तरफ से राजीव गांधी प्रत्याशी बनाए गए, इंदिरा गांधी के बेटे। उन्होंने लोकदल के शरद यादव को दो लाख सैंतीस हजार छह सौ छियानवे वोटों से परास्त कर दिया और देश की राजनीति में पदार्पण किया, पॉलिटिकल डेब्यू किया। साल उन्नीस सौ चौरासी में इंदिरा गांधी की हत्या के बाद की पृष्ठभूमि में हुए चुनाव में कांग्रेस से राजीव गांधी के खिलाफ यहां पर बतौर निर्दलीय उम्मीदवार चुनाव लड़ने उतरी उनके छोटे भाई संजय गांधी की पत्नी मेनका गांधी। राजीव गांधी ने यह चुनाव भी तीन लाख चौदह हजार आठ सौ अठहत्तर वोटों के मार्जिन से जीत लिया था। मेनका गांधी को पचास हजार के करीब वोट मिल सके थे यहां पर। राजीव गांधी ने उन्नीस सौ नवासी और उन्नीस सौ इक्यानवे में भी यहां पर जीत दर्ज की, लेकिन इक्कीस मई उन्नीस सौ इक्यानवे में तमिलनाडु के श्री पेरम्बदुरु में लिट्टे के आतंकियों ने उनकी आत्मघाती हमले में हत्या कर दी थी। इसके बाद इस सीट पर हुए उपचुनाव में गांधी परिवार के करीबी कैप्टन सतीश शर्मा चुनाव लड़े और चुनाव जीत गए। सतीश शर्मा उन्नीस सौ छियानवे में भी यहां पर चुनाव जीते थे, लेकिन उन्नीस सौ अट्ठानवे में अमेठी राजघराने के संजय सिंह ने बतौर बीजेपी उम्मीदवार सतीश शर्मा को तेईस हजार वोटों से परास्त कर दिया था।
पर यह जीत महज एक वर्ष तक ही कायम रह सकी। साल 1999 आया, जब यहां पर चुनाव हुए तो इस चुनाव में कांग्रेस की ओर से सोनिया गांधी चुनावी मैदान में उतरी और उन्होंने राजीव गांधी से जुड़ी यादों का जिक्र किया और इस क्षेत्र से एक भावनात्मक लगाव जोड़ा, सहानुभूति लहर दौड़ी और 3 लाख वोटों के मार्जिन से सोनिया गांधी ने बीजेपी के संजय सिंह को हरा दिया, अमेठी से अपना चुनावी डेब्यू किया। साल 2004 के आम चुनाव में सोनिया गांधी ने लेकिन रायबरेली से लड़ने का फैसला किया और फिर अमेठी से राहुल गांधी को, अपने बेटे को चुनाव मैदान में उतारा। उन्होंने 2,90,000 से अधिक वोटों से जीत दर्ज की और उन्होंने भी चुनावी डेब्यू किया। 2009 में राहुल गांधी ने यहां पर 3,70,198 वोटों के मार्जिन से जीत दर्ज की। 2014 में भी मोदी लहर के बावजूद राहुल गांधी यहां से चुनाव जीते। तब उन्होंने बीजेपी की स्मृति ईरानी को 1 लाख से ज्यादा वोटों के मार्जिन से चुनाव हरा दिया था। उस वक्त आम आदमी पार्टी की तरफ से कुमार विश्वास, जो बड़े प्रसिद्ध कवि हैं, वो भी चुनावी मैदान में उतरे थे। हालांकि स्मृति ईरानी ने अपनी हार का बदला लिया। साल 2019 के चुनाव में उन्होंने राहुल गांधी को 55,120 वोटों के अंतर से पराजित कर दिया। वोटरों की तादाद और जाति ताने बाने की बात करें तो इस संसदीय सीट पर 17,86,125 वोटर हैं, जिनमें 4.5 लाख दलित हैं, बड़ी आबादी है, 3,56,000 मुस्लिम हैं, 3,22,000 ब्राह्मण हैं, 2 लाख क्षत्रिय हैं, 1,48,000 के करीब यादव वोटर हैं। इसके अलावा वैश्य 2% कायस्थ हैं, कोयरी, खटिक, पासी, निषाद, कुशवाहा वोटरों की भी प्रभावी तादाद इस सीट पर मौजूद है। अमेठी लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र में 5 विधानसभा सीटें, 5 विधानसभा क्षेत्र शामिल हैं। अमेठी की तिलोई, जगदीशपुर सुरक्षित, गौरीगंज और अमेठी और रायबरेली जिले की सलोन सुरक्षित, ये सीट इसमें शामिल है। साल 2022 के विधानसभा चुनाव में इनमें से 3 सीटों पर बीजेपी और 2 पर समाजवादी पार्टी को कामयाबी हासिल हुई थी। तिलोई से मयंकेश्वर शरण सिंह, जो मंत्री भी हैं योगी सरकार में, वो चुनाव जीते। सलोन से बीजेपी के अशोक कुमार, जगदीशपुर से बीजेपी के ही सुरेश पासी जीते। अमेठी से समाजवादी पार्टी की महाराजी प्रजापति, गौरीगंज से समाजवादी पार्टी के राकेश प्रताप सिंह चुनाव जीते थे। लेकिन राज्यसभा के चुनाव जब अभी हालिया हुए थे तब ये समाजवादी पार्टी के भी विधायकों का बीजेपी से जुड़ाव हो गया। मौजूदा चुनावी जंग की बात करें तो बीजेपी ने फिर से सिटिंग सांसद और केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी को ही चुनावी मैदान में उतारा है। उनके मुकाबले में पहले राहुल गांधी के चुनाव लड़ने की बात हो रही थी, कयास लग रहे थे, लेकिन ऐन मौके पर राहुल गांधी रायबरेली चले गए चुनाव लड़ने और यहां से समाजवादी पार्टी कांग्रेस गठबंधन से सोनिया परिवार के करीबी रहे किशोरी लाल शर्मा, जिन्हें केएल शर्मा कहते हैं, उन्हें कांग्रेस का प्रत्याशी बनाया गया। बीएसपी ने यहां से पहले रवि प्रकाश मौर्य के नाम का ऐलान किया था, लेकिन फिर 24 घंटे भी नहीं बीते कि उनका टिकट काटकर उनकी जगह नन्हे सिंह चौहान को प्रत्याशी बना दिया। सफल टीवी कलाकार के तौर पर अपने सार्वजनिक जीवन का आगाज करने वाली स्मृति ईरानी ने राजनीति में भी परचम फहराया, अपना प्रभुत्व कायम किया। मोदी की पहली सरकार में स्मृति ईरानी ने केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय को संभाला था, उसकी मंत्री बनी थी, बड़ा अहम मंत्रालय है देश का। दूसरे टर्म में केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय का जिम्मा उन्होंने संभाला हुआ था।
पंजाब के मूल निवासी किशोरी लाल शर्मा पहली बार उन्नीस सौ तिरासी में कांग्रेस के कार्यकर्ता के तौर पर अमेठी पहुंचे थे। वो कांग्रेस के नेता और पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के बेहद करीबी थे, उनके बड़े खास थे। उन्नीस सौ इक्यानवे में राहुल, जब राजीव गांधी की उनकी निधन हो गया था, उसके बाद के एल शर्मा अमेठी में कांग्रेस पार्टी के लिए लगातार काम करते रहे। बिहार के प्रभारी भी रहे, पंजाब में कांग्रेस कमेटी के सदस्य रहे, एआईसीसी के भी मेंबर रहे के एल शर्मा। रायबरेली में रह रहे थे और के एल शर्मा अमेठी और रायबरेली में कांग्रेस से जुड़े जो मसले होते थे उनके मैनेजमेंट के, उनके प्रबंधन का दायित्व संभाल रहे थे। सोनिया गांधी के विश्वस्त सिपा सालारों में एक रहे हैं। बीएसपी के नन्हे सिंह चौहान कारोबारी रहे हैं। अमेठी में स्मृति ईरानी को बड़ी दीदी और प्रियंका गांधी को छोटी दीदी कहते हैं। किशोरी लाल शर्मा भले ही चुनावी मैदान में हो, लेकिन मुकाबला बड़ी दीदी और छोटी दीदी के दरमियान एक तरीके से बना हुआ दिखाई दे रहा है। नेहरू गांधी परिवार की इस परंपरागत सीट पर इस वक्त मुकाबला जो हो रहा है वो जनता में पैठ कितनी है, चुनावी साख किस तरह है और सियासी कद किसका कितना है, इसकी पैमाइश हो रही है। यहाँ के चुनाव पर हमारी नज़र लगातार बनी रहेगी। आप बने रहिए PTC न्यूज़ उत्तर प्रदेश के साथ। नमस्कार।